हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो जो आज का हमारा सेशन है वो लर्निंग पे रहने वाला है और आज हम बात करने वाले हैं supertrend के बारे में कि किस प्रकार हम supertrend से बाय या सेल की ट्रेड ले सकते हैं। तो देखिए, जब हम मार्केट में शुरुआत करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा लॉस होता है और हम क्या करते हैं, लॉस में तो मार्केट में होल्ड करने लगते हैं और प्रॉफिट में हम होल्ड नहीं कर पाते। तो ये सभी ट्रेडर्स को ये मुश्किलें आती है और धीरे धीरे ये बढ़ती जाती है और फिर क्या होता है कि हमारी जो नेट कैपिटल है वो लॉस में आ जाती है और फिर हम उसको प्रॉफिट में ले जाने की कोशिश करते हैं और फिर फर्दर लॉस करने लगते हैं और वो लॉस काफ़ी बढ़ जाता है। तो ये काफ़ी ट्रेडर की नहीं, ऑलमोस्ट सभी ट्रेडर की यही प्रॉब्लम रहती है। तो आप इसको ओवरकम कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, एक सिस्टम चाहिए। तो उसी सिस्टम को आज हम बनाएंगे और पता लगाएंगे किस प्रकार उस पर ट्रेड करें और किस प्रकार हम बाय या सेल का ऑर्डर लें। तो चलिए ये इसको हटा देते हैं। तो आपको क्या करना है, पहले अपने जो भी सॉफ्टवेयर आप यूज़ करते हो उसमें जाना है और उसमें इंडिकेटर सेक्शन में क्या करना है, आपको supertrend के बारे में सर्च लगाना है। जैसे मैंने लगाया वैसे आपको करना है। तो यहाँ पे आपको supertrend इजी मिल जाएगा, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो आपके चार्ट में एक लाइन मिल जाएगी आपको, जो टेढ़ी मेढ़ी आपको नज़र आ जाएगी, ये जैसे यहाँ पे ऐसे नज़र आ रही है ये। और इसमें आपको क्या है कि दो कलर मिल जाएंगे, एक रेड होगा एक ग्रीन होगा। तो यहाँ पे क्या करना है, जब आपको रेड मिलेगा तो उसका मीनिंग होगा कि ये सेल की आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है, और अगर ये बाय ग्रीन होगा तब आपको क्या होगा, ये बाय की अपॉर्चुनिटी आपको फाइंड आउट करनी है। तो ये हो गया इसका जस्ट सिंपल मीनिंग। अब देख लेते हैं कि हम इस पर कैसे ट्रेड करें, क्योंकि ये तो सभी को पता है, अगर इससे ही प्रॉफिट बन जाता तो फिर तो मार्केट में काम करने की आवश्यकता है क्यों थी, सभी को जॉब वगैरह छोड़ के ये इंडिकेटर लगा ट्रेड कर लेते हो तो ये चिंता की बात ही थी नहीं। लेकिन ऐसा नहीं होता, अब इसमें कुछ हमें इम्प्लीमेंट करना होगा कुछ सिस्टम को, ताकि हम दूसरों से अलग सोच पाएँ और दूसरों से अलग कर पाएँ, ताकि हमें प्रॉफिट बने। तो क्या करना होगा, चलिए उसकी शुरुआत कर लेते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हम supertrend का नेगेटिव साइड देख लेते हैं और उसका हम सोल्यूशन भी करेंगे। तो पहला नेगेटिव साइड ये रहेगा कि ये सौ परसेंट काम नहीं करता। सौ परसेंट इन द सेंस कि ये ऐसा नहीं कि आपको हर रोज़ प्रॉफिट देगा, हर रोज़ आपको लॉस तो होने ही नहीं देगा, ऐसा नहीं होने वाला है। आपको लॉस भी होगा, प्रॉफिट भी होगा। जब लॉस होगा वो कम होगा, प्रॉफिट होगा वो ज़्यादा होगा। दूसरा नेगेटिव साइड ये रहता है इसका, जब मार्केट साइडवेज होता है तब ये काफ़ी signal हमें दे देता है, तो इसका भी हम सोल्यूशन कर देंगे। क्योंकि मार्केट जब साइडवेज होता है तब देखिए यहाँ पे बाय मिल गया, यहाँ पे सेल मिल गया, यहाँ पे बाय मिल गया, यहाँ पे सेल मिल गया। अगर आप ऐसे ट्रेड करोगे दिन में तो काफ़ी आपको लॉस हो सकता है। तो चांसेस वेरी हाई रहते हैं इस चीज़ में। अगर जितना आप ज़्यादा ट्रेड करोगे उतना ही चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं आपके लॉस होने के। तो इसका सोल्यूशन कर देंगे, लेकिन जो सौ परसेंट वाला मैटर है उसका सोल्यूशन नहीं होने वाला। ये तो आपको लॉस तो लेना ही होगा मार्केट में, जब आप काम कर रहे हो तो कॉस्ट तो देनी ही होगी। और ये ऐसा सिस्टम बना भी नहीं है शायद, अगर कोई ऐसा इन्वेंट हो गया तो मुझे भी बता देना कि सौ परसेंट आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा, मार्केट में लॉस तो होने वाला है नहीं। अगर किसी ने बना भी लिया तो वो आपको बताएगा नहीं। तो अब जान लेते हैं कि सौ परसेंट वाला तो हट गया, दूसरा देख लेते हैं कि ये साइडवेज मार्केट का कैसे पता लगेगा कि अब साइडवेज मार्केट, अब हमें ट्रेड नहीं करना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, supertrend में जाना है, supertrend में जाना है, इसकी सेटिंग में जाना है और इसमें क्या करना है आपको, ये जो आपको टेन नज़र आ, आ रहा है इसमें आपको कर देना थर्टीन, जो लेंथ नज़र आ रहा है उसमें थर्टीन कर देना और जो फैक्टर नज़र आ रहा है उसमें आपको कर देना है टू। यहाँ तक आप आ गए आपको समझ में। अब देखिए आपको फिर से इंडिकेटर में जाना है और फिर supertrend में जाना है। देखिए मैं आपको थोड़ा सा प्रोसेस धीरे धीरे समझा रहा हूँ ताकि आपको ईजी समझ में आ जाए। तो आपको क्या करना है, आपने डबल इंडिकेटर आ गई यहाँ पे, तो इसको क्या करना है, फिर से जाना है सेटिंग में और यहाँ पे क्या करना है, थर्टीन करना है और सेकंड टाइम फोर करना है और ये हमने कर दिया। तो अब देखिए आपके पास दो supertrend आपके चार्ट में नज़र आने लगे हैं। अब इन पे काम कैसे करना है और ये कैसे काम करेंगे इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो देखिए अब हमारे सिस्टम का क्या कर लेते हैं हम, entry पॉइंट जान लेते हैं, exit पॉइंट जान लेते हैं और उससे पहले स्टॉप लॉस कहाँ होगा। तो ये तीनों चीज़ें हमारे सिस्टम में रहने वाली है और इन तीनों चीज़ों कहाँ होगी, कैसे होगी वो जानेंगे। और दूसरा देखिए आपको जब भी आप कोई सिस्टम बनाते तो आपको इन तीनों चीज़ों को इंक्लूड करना है और ये देखना है कि उसमें नेगेटिव क्या है। अगर कोई सिस्टम बनाते हैं तो उसमें आपको ये देखना है, नेगेटिव फाइंड आउट करना है। देखिए इसमें क्या था नेगेटिव, जब ये साइडवेज हो जाता है तब हमें बार बार signal देता है और हमें बार बार लॉस होने लगता है या डबल डबल ट्रेड करनी पड़ती है। तो उसके कारण क्या हो जाता है कि हमारा जो नेट समय है वो लॉस में रहने लगता है। तो इसके लिए हमने क्या कर दिया, जो साइडवेज मार्केट है उसको अवॉइड कर दिया और दूसरा क्या किया हमने, एक इसके लिए हमने स्टॉप लॉस भी बना दिया, entry भी बना दी, exit भी बना दिया। तो ये पूरा सिस्टम कंप्लीट हो गया। तो इसमें प्रॉफिट होने के चांसेस रहते हैं, लॉस तो नहीं होगा, प्रॉफिट लॉस होगा तो कभी-कभी होगा, प्रॉफिट होगा जब ज़्यादा होगा, तो ये रहता है। और एक बात और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि मार्केट में इन सिंपल चीज़ों के लिए आपसे काफ़ी पैसे चार्ज किए जाते हैं। आप अगर मान लीजिए ये स्ट्रेटजी आपको कोई देगा तो उसके लिए क्या लेगा, आप किसे फिफ्टी, फिफ्टी थाउजेंड ले लिया, फोर्टी थाउजेंड ले लिया, इवन वन लाख की भी ले लेंगे, कोई ना कोई आपको वन लाख रुपए भी आपसे डिमांड कर सकता है। तो आपको क्या करना है, आपको वन लाख रुपए दे दोगे आप उनको और फिर क्या करोगे, आप उस पर ट्राई करोगे और आपको वो सिस्टम ऐसा तो नहीं है कि सभी के पास ऐसा कोई सिस्टम होता ही नहीं कि सौ परसेंट काम करे। मान लीजिए आपने ट्रेड की और वो एक नहीं पाँच दिन लगातार लॉस दे दिया, आप कहोगे यार मुझे तो लूट लिया। एक्चुअल में उसने लूटा या नहीं लूटा, लेकिन कोई भी सिस्टम काम नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है, मार्केट में सौ परसेंट को नहीं ढूंढना है। दूसरा, किसी लर्निंग के लिए, आज के समय में लर्निंग के लिए पैसे देने की आवश्यकता नहीं है। सभी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। कुछ आपको टाइम देना होगा तो आपको मिल जाएंगी, आसानी से आप फाइंड आउट करोगे तो आपको मिल जाता है। दूसरा आपको क्या करना है, कोई भी आपको पेड क्लास नहीं लेनी है, ये भी काम करना है। तीसरा, जो भी आप पेड क्लास के रुपए देना चाहते थे, किसी को भी देना चाहते, नो मैटर किसको देना चाहते थे, वो उसके लिए आपको क्या करना है, उन पैसों से आपको करनी है ट्रेडिंग। और ट्रेडिंग से आपको क्या मिलेगा, जो एक्सपीरियंस मिलेगा ना, वो आप किसी से स्ट्रेटजी लेके भी सीखोगे ना तो उससे भी नहीं आने वाला। तो ट्रेडिंग का पैसा यूज़ अगर आपको देना भी है तो ऐसा आप कर सकते हो। देखिए आप नहीं मानोगे मुझे पता है, तो आपको क्या करना है, जो आप ट्रेड कोर्स के लिए पैसे दे रहे हो ना, उसका थर्टी परसेंट तो रख ही लेना। थर्टी परसेंट रख के आप क्या करना है, उसमें ट्रेडिंग करना है और फिर कोई कोर्स लेना चाहते हो तो ले लीजिए। मेरा तो मानना ये रहेगा कि आपको कोर्स की कोई आवश्यकता नहीं है। इंटरनेट पे इतना अवेलेबल है चीज़ें कि आपको ज़रूरत नहीं है किसी की कोर्स करने की और पैसा देने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं। देखिए, आपको बिल्कुल भी अगर नॉलेज नहीं है, अगर आपको यही नहीं बताया चार्ट ये कैसे मोमेंटम करता है, कैंडल कैसे, तो एक छोटा सिंपल कोर्स ले लीजिए किसी का जो आपको थोड़ा सा अपना टाइम दे और उसके अकॉर्डिंग आपका पैसा ले, तो वो दिक्कत वाली बात नहीं है। जो टाइम का, अपने टाइम का पैसा ले रहा है उसको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो सिंपल चीज़ों के लिए पैसे ले रहा है वहाँ पे आप मत जाइए। अपने टाइम के लिए देखिए, सभी का टाइम वैल्यूबल होता है, आप उनको टाइम का पैसा दे रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप उनसे कुछ सलाह ले रहे हो और अगर आप वो कह रहा है कि ठीक है सर सलाह तो दे दूंगा लेकिन मुझे पैसे चाहिए इसके अकॉर्डिंग, मेरा जो आपको टाइम ख़राब करोगे, तो वो अच्छी बात है, कोई बात नहीं, उसको वो अपने टाइम का पैसा ले रहा है, अच्छी बात है, टाइम का पैसा लेना भी चाहिए क्योंकि टाइम दोबारा से नहीं आने वाला। लेकिन सिंपल चीज़ों के लिए पैसा आप दे रहे हो ये मत करना। आप अगर आपको कुछ स्ट्रेटजी फाइंड आउट करनी के ऐसी स्ट्रेटजी मिल जाए जो सौ परसेंट काम करे। देखिए मार्केट में सौ परसेंट वाली चीज़ को तो आप भूल भूल जाइए, जब तक आप इस चीज़ को माइंड से नहीं निकालोगे तब तक आप ट्रेडिंग कैसे कर पाओगे। तो चलिए इसमें ज़्यादा नहीं घुलते हैं क्योंकि हमारा इसमें रिलेटेड कंटेंट भी नहीं है और मैं कभी आपसे पैसे की डिमांड करने वाला हूँ भी नहीं और ना ही मुझे आपको कभी देना है। कभी मैं अगर मेरा माइंड ऐसा हो जाए कि मैं आपसे पैसे मांगने लगूँ तो आपको नहीं करना है ऐसा। तो चलिए बात कर लेते हैं उनमें नहीं घुसने वाले। तो entry कैसे करेंगे हम, entry कहाँ करनी है आपको, देखिए जब दोनों signal हो जाए रेड, जब दोनों signal हो जाए रेड तो अब आपको entry कर लेनी है। कहाँ पे करनी है देखिए, मैं आपको थोड़ा चार्ट पे ले चलता हूँ, इसको ध्यान से देखना आप। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पे ये कैंडल आ गई, इस कैंडल में आपको ये signal नहीं देगा, दोनों ये ये ग्रीन रहेगा, वो ऊपर वाला तो रेड हो चुका है। अब ये जब ये कैंडल इसके नीचे क्लोजिंग दे देगी ना, तब ये क्या करेगा, ये signal चेंज कर देगा अपना और ये रेड signal मिल जाएगा। तब आपके पास दोनों signal क्या हो जाएंगे, रेड हो जाएंगे। तब आपको इसमें entry करनी है। entry करने के बाद ये यहाँ पे कंटिन्यू रखना है और ये मोमेंटम करता चले जाएगा। आपको स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, इंपॉर्टेंट रहता है कि entry तो बन गई, स्टॉप लॉस कहाँ होगा। स्टॉप लॉस इसमें मैं आपको दो तरीके बताता हूँ, ध्यान से सुनना। पहला ये देखिए यहाँ पे entry मिली, अगर ये कैंडल अकॉर्डिंग टू आपके रिस्क रिवार्ड बैठ रही है, risk reward in the sense, देखिए स्टॉप लॉस में आपको देखिए रिस्क रिवार्ड बहुत ही ज़्यादा मेंटेन करना होता है। अगर आपको मान लीजिए ये कैंडल, ये कैंडल है, ये कैंडल है, मान लीजिए ऐसी कैंडल यहाँ पे बनी होती और ये signal चेंज हो गया, तो क्या आप इस कैंडल के ऊपर अपना हाई पे अपना स्टॉप लॉस लगाते, तो ये बिल्कुल भी राइट नहीं है। तो आपको अपना रिस्क रिवार्ड देखना होगा कि आपका risk reward in the sense कि आपको इतना लॉस ले सकते हो क्या। अगर उस पोजीशन में मान लीजिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीद है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा ये हमें थर्टी रुपये का पैसा, थर्टी रुपये इसमें बना सकते हैं, तो उसमें लॉस कितना ले सकते हो आप, दस रुपये ले सकते हो, ज़्यादा करते हो तो बीस रुपये ले सकते हो, और उससे भी हद है तो तीस रुपये। तो तीस रुपये वाला सिस्टम supertrend में काम नहीं करेगा कि तीस रुपये आप प्रॉफिट ले रहे हो, तीस रुपये आप लॉस रहे हो। ये जस्ट एक एग्जांपल है, इसको आप ऐसे नहीं है कि ये स्टॉप लॉस बन गया आपके लिए, अलग अलग चार्ट में अलग अलग स्टॉप लॉस होगा। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि रिस्क रिवार्ड कैसे बनाना है आपको। तो स्टॉप लॉस supertrend में तो मेरा तो ये रहेगा कि कम से कम आप वन बाई थ्री का रखें, और इससे भी अगर ऊपर जाना चाहते हैं तो वन बाई टू रखें कि आपका जो एक रुपया लॉस हो, लेकिन जब प्रॉफिट हो तो आपको दो रुपये हो, इतना तो आपको करना ही होगा। इससे कम रखोगे तो आपको फिर ओवरऑल लॉस में रहना पड़ सकता है, क्योंकि supertrend भी ऐसा नहीं कि आपको बता देगा और झट से प्रॉफिट हो जाए, ऐसा नहीं होने वाला। आपको इसमें भी काम करना होगा रिस्क रिवार्ड के ऊपर। तो रिस्क रिवार्ड ऐसे मेंटेन करना है। या तो आप देखिए, आप थोड़ा मार्केट में आपको हो गया एक या दो मंथ, तो आपको देखिए सपोर्ट या रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना होगा। सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर भी आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। दूसरा, अगर आपको इतना भी एक बार नॉलेज नहीं है तो छोटी क्वांटिटी में ट्रेड कीजिए और ये कैंडल ले लीजिए, जैसे छोटी कैंडल हो, ऐसे नहीं कि बिग कैंडल हो, बिग कैंडल पे आपका जो स्टॉप लॉस काफ़ी हैवी हो जाएगा और वो आपको काम नहीं करेगा। और आप देखना होगा कि आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा कितना मोमेंटम करता है। देखिए बैंक निफ्टी कितना करता है, अब तो ये थोड़ा सा ज़्यादा करता है, अदरवाइज पहले क्या करता था 300-400 पॉइंट चलता था बैंक निफ्टी एक दिन के अंदर। आजकल तो ये 700-800 पॉइंट भी मोमेंटम करता है, इसके लिए कोई खास बात नहीं है। तो जैसे कुछ स्टॉक्स होते हैं, जैसे 700-800 जो स्टॉक्स होते हैं वो ऑलमोस्ट क्या करते हैं, टेन टू फिफ्टीन पॉइंट मूवमेंट करते हैं जो नॉर्मल होते हैं। वैसे तो करने वाले तो ज़्यादा भी करते हैं, लेकिन जो नॉर्मल होते हैं दस पंद्रह बीस पॉइंट ऐसा मूवमेंट करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग अपना जो है स्टॉप लॉस से डिसाइड कर सकते हो। तो ऐसा आप देखना होगा, थोड़ा अपना भी दिमाग लगाना होगा, क्योंकि जब तक आप दूसरों के ऊपर ही ट्रेड करते रहोगे ना, तब तक आप इसमें कुछ सीख नहीं पाओगे और ओवरऑल कभी भी प्रॉफिट नहीं बन पाओगे। जब आपको कुछ कहता है ना कि ये ले लीजिए मेरी पेड क्लास और आपको इसके अलावा कुछ करना ही नहीं है, तो बिल्कुल आपको रॉन्ग लर्निंग दे रहा है, क्योंकि ऐसा होने वाला है नहीं। आपको देखिए, आप पैसा कमा रहे हो यहाँ पे, ये कोई खेल नहीं है कि आप आ गए किसी को बताया ये आप जीतने लगे, ऐसा नहीं होने वाला। ये पूरा पूरा बिजनेस है, बिजनेस को बिजनेस की तरह देखिए। आपको जैसे देखिए कोई भी बिजनेस करते हो तो उसमें क्या करते हैं, आपका पूरा माइंड रहता है, पूरा पूरा माइंड इन्वॉल्व रहता है। आपको कुछ बता दे कि ये चीज़ ऐसे लेनी है, ऐसे देनी है, तो क्या उसे काम चल जाएगा? नहीं चलेगा। आपको बिजनेस में खुद उतरना पड़ेगा, अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। ये बातें समझिए आप। आप क्या है कि पेड क्लास के चक्कर में पड़े हुए हैं, आपको पता ही नहीं है कि ट्रेडिंग कैसे की जाती है। ट्रेडिंग करने के लिए अपना दिमाग लगाइए, उसमें खुद कुछ अपनी लर्निंग डालिए, दूसरों की चीज़ उतनी लीजिए जिसमें आप कुछ लर्निंग कर पाए, उसको सिस्टम एज ए क्या है कि बेस बनाइए, उसको बेस बन जाएगा। जब आपका बेस बनाने के बाद उस पर अपना अपना बिल्डिंग बनाइए उस पर। ऐसा नहीं कि दूसरों के कामों पर ही आप सारा का सारा पैसा लगा रहे हो, उस पर जी रहे हो, ऐसा नहीं करना है। आपको खुद का काम करना है, लर्निंग सभी से लेनी है, लर्निंग सभी से लेनी है, लेकिन काम अपने अकॉर्डिंग करना है। किस में आपको प्रॉफिट बन रहा है वो बताना है। अगर इसमें सिस्टम में कुछ लॉस नजर आता है तो मुझे अपडेट कीजिए, आप मुझे फीडबैक दीजिए, उसके अकॉर्डिंग हम करेंगे इसको अपडेट। ऐसा नहीं मैं देखिए जितना हो सकता है उतना करूँगा। ऐसा नहीं है कि मैं हेल्प नहीं करने वाला, हेल्प पक्की होगी आपकी, लेकिन आपको करना क्या होगा, मुझे फीडबैक तो देना होगा। मुझे पता ही नहीं चला आपको लॉस हो रहा है, मैं क्या करूँगा फिर उसमें। मुझे तो मैंने तो ये देखूंगा कि मेरा तो सिस्टम काम करने वाला था। हाँ, आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है मुझे बताइए। मैंने आपको एक लिंक भी दे दिया कि उस पर आपकी ट्रेड डाल दीजिए, मुझे बताइए कहाँ पे दिक्कत आ रही है, मैं आपको उसकी मिस्टेक फाइंड आउट करने की कोशिश करूँगा। मुझसे जितना हो पाएगा उतना करूँगा, अदरवाइज तो आप चल ही रहा है जो आपके साथ हो रहा है। तो चलिए अब उनमें नहीं जाते हैं, हम थोड़ा सा अपने सिस्टम पे आ जाते हैं। तो आपको स्टॉप लॉस पता चल गया, दोबारा इसे समझा देता हूँ। स्टॉप लॉस आपको क्या करना है, इसके जस्ट कैंडल का लगा लेना या फिर अपने रिस्क रिवार्ड से लगा लेना। तो आपको entry पता चल गई। entry कैसी होगी, जब ये दोनों signal एक जैसे हो जाएंगे, जैसे यहाँ पे रेड हो गया तो यहाँ पे क्या करना है, सेल करना है। जब दोनों ग्रीन हो जाएंगे तब आपको क्या करना है, बाय करना है। समझ गए आप, इसमें कोई कमी रह जाती है तो मुझे बताना। दूसरा स्टॉप लॉस मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं exit पॉइंट की कि exit पॉइंट कैसे लें। अब exit पॉइंट का लिए देखिए, मान लीजिए आपने स्टॉप लॉस लगाया है अपने रिस्क रिवार्ड से, मान लीजिए आप लगा रहे हो दस रुपये का स्टॉप लॉस, तो आप तो कर सकते हो कि थर्टी, जब भी मुझे थर्टी पॉइंट मिल जाएंगे मैं exit ले लूँ, पूरी की पूरी क्वांटिटी exit ले लूँ। या फिर जब देखिए स्टॉप, ये supertrend होता है, इसका नाम ही इसलिए है कि ये का इतना प्रॉफिट बना के दे सकता है कि आपको कोई भी स्ट्रेटजी बना के नहीं दे सकती। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको मान लीजिए यहाँ पे entry बना ली, आपने जो भी स्टॉप लॉस लगाना था वो लगा लिया, आपको इसमें क्या है कि चलने देना, फिर प्रॉफिट हो जितना हो उतना, और जब ये signal चेंज हो जाए तब आपको exit ले लेना है। सिंपल है, ईजी है और समझ में आने वाला है। तो इन चीज़ों को आपको देखना है कि जब इसका signal चेंज हो जाए तब कर लीजिए, या अपना जो रिस्क रिवार्ड हो रहा है उसको कंप्लीट होने पे exit ले लीजिए। दोनों ही चीज़ें काम करेगी। ऐसा मत करना कि एक दिन आप इस signal पे exit ले रहे हो, एक दिन अपने रिस्क रिवार्ड से ले रहे हो, तो ऐसे करोगे तो मार खा जाओगे मार्केट में। ऐसा नहीं करना है आपको, पहले दिन ऐसा करना है, दो ट्रेड ले लेना, एक में एक चीज़ कर लेना, एक में एक चीज़ कर लेना, जो पसंद आए उसमें कर लेना आप, और उसको कंटिन्यू वन मंथ करके देखना। उसमें कुछ पहले भी अगर कमी लगे तो मुझे अपडेट कर देना, हम और अपडेट कर देंगे इसको। तो आप कमी बताओगे तभी तो अपडेट करेंगे, मुझे पता कैसे चलेगा। मुझे तो अब तक तो इतना पता है कि काम करता है, लेकिन अब आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे बताओ ना, फिर मैं अपडेट कर दूंगा उसको। दूसरा देखिए, मान लीजिए आपने यहाँ पे entry की, entry होते ही ये जाने दीजिए, इसको करता जाएगा। अब ये देखिए ये कैंडल कितनी शार्प सेलिंग है, लेकिन जब आपने स्टॉप लॉस यहाँ लगा रखा है तब ये आपको कैसे हिट करेगी। लेकिन आप अगर आप ट्रेलिंग व्रेलिंग करते हैं तो फिर आपको ये क्या पता यहाँ पे हिट हो जाए। तो ट्रेलिंग में ये होगा कभी ना कभी अगर आपको बिग लॉस होने वाला है तो वहाँ पे नहीं होगा वो जल्दी से। तो देखिए सभी का अपना मायने होते हैं। देखिए ट्रेलिंग भी करना अच्छा है और विदाउट ट्रेलिंग भी करना अच्छा है, दोनों अच्छे। लेकिन जब आप एक चीज़ को फॉलो करोगे तभी आप इसमें कामयाब बनोगे ट्रेडिंग में। आप इस चीज़ को जितना जल्दी समझोगे उतना जल्दी कामयाब हो। कभी-कभी आपके क्वेश्चन रहते हैं सर ट्रेडिंग में, ट्रेडिंग सीखने में कितना टाइम लगता है। टाइम इतना लगता है जब तक आप में सुधार ना आ जाए। जब आप ये चीज़ नहीं समझाओ कि एक चीज़ को फॉलो करना होगा, बार बार सिस्टम चेंज करोगे doesn't work that thing, तो आपको वो काम नहीं करेगा आपके लिए। तो इसलिए आपको एक चीज़ को डिसाइड करना है किस चीज़ को फॉलो करना है, वो फॉलो कर लिया उसके बाद उसको कंटिन्यू कीजिए। और उसमें आपको इसमें लॉस आता है मैं आपके लिए हूँ, आपके लिए अपडेट कर दूंगा। तो अब देख लेते हैं, यहाँ पे entry कर लिया आपने और exit कहाँ ले सकते हो, ये ले सकते हो या अपने आप जो रिस्क रिवार्ड बन रहा है उसके अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो थोड़ा सा जस्ट बैक टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि देखिए बैक टेस्ट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा। पहला थोड़ा सा कुछ दिनों का मैं बैक टेस्ट कर देता हूँ कर देता हूँ और बाकी आपको खुद के तरफ से बैक टेस्ट करना है, क्योंकि विदाउट आप भी बैक टेस्ट नहीं करोगे तब तक आपको कॉन्फिडेंस कैसे आएगा। तो मज़ा तभी आएगा जब आप खुद बैक टेस्ट करोगे और आपको अच्छा लगेगा, तभी सिस्टम अच्छा काम करेगा। तो देखिए थोड़ा सा जस्ट कुछ दिनों का बैक टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि वो भी ज़रूरी होता है किसी भी सिस्टम के लिए। तो यहाँ पे क्या आपको क्या करना है, entry करनी है, ये पूरा पूरा काम कर गया। यहाँ पे entry हुई, ये काम कर गया, ये तो हो गया अच्छा दिन हमारे लिए। और कुछ चीज़ें मैं आपको और बताने वाला हूँ, इसमें और भी अपडेट करेंगे थोड़ा सा, ये भी आपको मैं थोड़ा सा बैक टेस्ट कर दूँ, कुछ और चीज़ें अपडेट करनी, ये पूरा सिस्टम बना नहीं है एक बार, तो मैं पहले आपको बैक टेस्ट कर देता हूँ। और ये साइडवेज मार्केट में काम नहीं करता है, अभी मैंने आपको बताया था। लेकिन यहाँ पे देखिए ये क्या है कि एक्सपायरी का दिन है हमारे लिए, थर्टीन की एक्सपायरी थी, थर्टीन जैन की। तो यहाँ पे entry मिल गई आपको, entry मिलते ही आपको ये देखिए, या तो आप यहाँ पे निकलोगे signal चेंज होने पे तो आपको जीरो नेट जीरो में निकाल देगा ये, या फिर मान लीजिए आप अपने रिस्क रिवार्ड से बैठे हो तो आपको टारगेट मिल जाएगा। दूसरा यहाँ पे entry लोगे आप, यहाँ पे भी अच्छा टारगेट मिल जाएगा, या कुछ ना कुछ प्रॉफिट बना के निकलो। और ये इसका मैं बता दूँ आपको, पहले मैं थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ कि ये देखिए दो बज चुके हैं, यहाँ पे आपका ट्रेड नहीं बनता है क्योंकि मार्केट ऑलरेडी साइडवेज हो जाता है दो बजे के बाद बाद। कभी कभी मोमेंटम आता है, ऑलरेडी एक्सपायरी दिन तो ऐसा होने वाला है भी नहीं, तो आपको एक्सपायरी दिन तो थोड़ा बच के ही रहना है। अब उससे पिछले दिन आ जाते हैं, तो आपको क्या, आप साथ साथ में काउंट करते रहना कितनी बार हमें प्रॉफिट हुआ, कितनी बार लॉस हुआ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, थोड़ा जस्ट कॉल आ गया था, तो यहाँ पे कौन से दिन में आ गए थे, ये एक्सपायरी वाला हो गया। उसके नेक्स्ट डे देखते हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको ये ट्रेड नहीं मिला यहाँ पे, क्योंकि देखिए सुबह सुबह तो आपको कुछ signal पहले ही रेडी हो जाएंगे, तो वहाँ पे कैसे ट्रेड करोगे, वहाँ पे ट्रेड एक बार नहीं करनी है। मैं आपको यहाँ पे भी ट्रेड करना सिखाऊंगा, लेकिन अगले काफ़ी दिनों में थोड़ा सा इसको सीखिए आप, थोड़ा सा लर्निंग में ले आइए, उसके बाद हम अपडेट करेंगे सिस्टम को, चिंता मत करो आप, सभी चीज़ें बताएंगे। ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पे भी ट्रेड करना सिखाएंगे, फर्स्ट कैंडल पे भी सिखाएंगे, लेकिन एक बार के लिए आप होल्ड करो इस चीज़ को। तो यहाँ पे ट्रेड मिला, यहाँ पे मिला आपको लॉस, और यहाँ पे ट्रेड मिला, शायद यहाँ पे भी आपको लॉस या नेट जीरो में निकाल देगा। तो आप काउंट करते जाना कि कहाँ कहाँ में प्रॉफिट हुआ या कहाँ कहाँ लॉस हुआ। थोड़ा बैक देख लेना, मैंने काउंट नहीं किया आज, चलिए कोई बात नहीं, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा।
तो यहाँ पे entry मिला आपको, जो भी प्रॉफिट बना, या यहाँ पे निकले तो कुछ बना आपका, यहाँ पे entry ली, या तो आप यहाँ पे निकल गए, या अपना जो आप रिस्क रिवार्ड बना रहे हो तो यहाँ पे अच्छा मैनेज हो गया, तो ये काम चल गया। दूसरा नेक्स्ट डे यहाँ पे ट्रेड नहीं बनेगा और यहाँ पे आप entry लोगे तो ये मोमेंटम करेगा, या तो आप यहाँ पे exit ले लोगे, या आप जीरो जीरो पे निकल जाओगे कहीं, यहाँ कहीं जीरो जीरो पे निकल जाओगे, या अपना शायद रिस्क रिवार्ड भी मेंटेन हो जाए। कितने पॉइंट निकलते हैं यहाँ पे, अड़तीस तीन सौ सतहत्तर से अड़तीस चार सौ एट नाइन, अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हंड्रेड पॉइंट के अराउंड निकाल दिया आपने, दिक्कत वाली बात नहीं। बैंक निफ्टी में हंड्रेड पॉइंट अगर आप फ्यूचर में ट्रेड करते हो, ऑप्शन में ट्रेड थोड़ा सा ऑप्शन बाइंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, ऑप्शन सेलिंग में और फ्यूचर में एक अच्छा प्रॉफिट बन सकता है सुपर ट्रेंड में इसी स्ट्रेटजी के द्वारा और इतने वे मोमेंटम में। वो तो होता है ये मोमेंटम, अच्छा ये मोमेंटम और तेजी का मोमेंटम, ऑप्शन बाइंग में ये मोमेंटम भी आपका पैसा बन जाएगा, अच्छा पैसा बनेगा। तो ये देखिए आप काउंट करते रहना कि कितनी बार हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है, कितनी बार, क्योंकि मैं थोड़ा सा जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, काफ़ी लंबा हो गया है। तो यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे आपको दो ट्रेड मिली थी और आपको मैं थोड़ा सा और भी एक्सप्लेन करूँगा। चलिए मैं पहले बता देता हूँ आपके लिए। एक नंबर आपको क्या करना है, आपको दिन में है ना पर डे दो ट्रेड से ज़्यादा नहीं लेना है, दो ट्रेड से ज़्यादा नहीं लेना है, समझ में आ गई बात। दूसरा, आपको ट्रेड है ना दो बजे से दो बजे के बाद और मार्केट के नौ, आप आपकी मार्केट कितने बजे खुलती है, नौ बज के पंद्रह मिनट पर, और नौ बज के तीस मिनट तक आपको कोई ट्रेड नहीं, तीस मिनट का कोई रूल नहीं है। आपको कुछ कैंडल ले, आपको ऐसे ही है, देखिए यहाँ पे कुछ कैंडल ये तो नहीं है, दिखाता हूँ मैं आपको कुछ, जैसे ये कैंडल है, आपको first four to five candle छोड़ देनी है थ्री मिनट्स की, उसमें क्या हो जाएगा दस पंद्रह मिनट निकल जाएगा, फिर मार्केट को मोमेंटम करना है, तो अगर वो ट्रेंड ही होगा तो आपको अच्छा पैसा मिलेगा। तो आपको क्या करना है, पहला क्या बताया था मैंने आपको, दो बजे के बाद ट्रेड नहीं करना है। दूसरा मैंने आपको क्या बता दिया कि शुरुआत के दौर में जो दस से पंद्रह मिनट है उसमें आपको ट्रेड नहीं करना है। और ये जो साइडवेज है, कभी भी आप इस signal को कैप्चर करने की कोशिश मत कीजिए। ये एक पॉइंट और था, मुझे अब ये क्या ध्यान नहीं रहता, आप वीडियो, वीडियो को पीछे करके देख लेना, वो भी मैंने बताया था आपको, तो अगर मैं दोबारा से याद आता माइंड में तो मैं बता दूंगा, तो वो भी नहीं करना है। तो ये तीनों चारों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो अब हम थोड़ा सा बैक टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे ट्रेड मिला, यहाँ पे शायद इसको मैंने बता दिया है ग्यारह को, चलो नेक्स्ट देख देख देखते हैं। ये देखिए थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, आपको टाइम तो देना ही होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मान लीजिए यहाँ पे तो entry बनी नहीं है, यहाँ पे भी entry नहीं बनी है क्योंकि ये तो शुरुआती दौर हुआ, उसके बाद यहाँ पे मोमेंटम नहीं है क्योंकि साइडवेज हो गया, बीच में आ गया। यहाँ पे entry मिलेगी आपको, ये तुरंत या तो आपका स्टॉप लॉस हिट कर देगा, तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया, यहाँ पे मार्केट नहीं, यहाँ पे आप जीरो जीरो में निकल गए या यहाँ पे entry नहीं हो, क्योंकि देखिए ये कैंडल क्लोजिंग पे ये आपका कलर चेंज करेगा, और ये अगर क्लोजिंग यहाँ देगा तो आपको पता चल जाएगा कि इतना तो मोमेंटम ऑलरेडी हो गया यहाँ से, तो फिर यहाँ पे आप कैसे एंटर करोगे। अगर एंटर करते हो तो आपको जीरो जीरो में निकाल दे या आपको स्टॉप लॉस ले जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दो ट्रेड करने के बाद आपको, हाँ ये पॉइंट था कि आपको डे में क्या करना है, दो ट्रेड से ज़्यादा नहीं लेनी है। दो ट्रेड ले लिए, उसके बाद अगर उसमें स्टॉप लॉस हिट हो रहा है दोनों ट्रेड में तो आपको उस दिन कोई ट्रेड नहीं करनी। और अब अगर आपको पहली ट्रेड में एक अच्छा प्रॉफिट बन गया तो दूसरी ट्रेड नहीं करनी है। ये रूल दो तो दो और दो चार रूल हो गए, चार रूल आपको ये भी काउंट कर लिए हैं। कौन कौन से रूल हैं दोबारा से आप या तो थोड़ा सा रिकेप कर देता हूँ। डबल ट्रेड नहीं लेनी, एक दिन में एक ट्रेड लेनी है जब आपका प्रॉफिट बन जाएगा। स्टॉप लॉस हिट होता है दो दो ट्रेड ले सकते हैं। अगर आप अपना रिस्क वन बाई टू भी रखें तो भी आपको प्रॉफिट में बनाए रखेगा ये सिस्टम। तीसरा, दो बजे के बाद ट्रेड नहीं करनी और शुरुआती दस या पंद्रह मिनट आपको ट्रेड नहीं करनी। चारों को ध्यान रखना, इसके बीच में आपको ट्रेड नहीं करना। ये जब बीच में मोमेंटम करेगा तब आपको इसको कैप्चर करने की कोशिश नहीं करनी है। तो ये तीनों चारों चीज़ें आप ध्यान रखना। तो आप धीरे धीरे इनको बैक टेस्ट कीजिए, बहुत ही अच्छा। जब मार्केट ट्रेंडिंग करेगा ना उस दिन जितना पैसा बनेगा ना आप सोच नहीं सकते। मान लीजिए ये देखिए, थोड़ा देखिए रिवर्स किया है मार्केट ने, देखिए, लेकिन ट्रेंड होना चाहिए। एक जो ट्रेंड चलेगा उसको चलने दीजिए, तब आपको प्रॉफिट बनेगा। अब देखिए यहाँ पे आपको कोई entry नहीं मिली, ये entry मैं सिखाऊंगा आपको, लेकिन एक बार के लिए मैं आपको थोड़ा जस्ट लर्निंग दे रहा हूँ सुपर ट्रेंड पे काम कैसे करना है। फिर हम नेक्स्ट वर्जन ले आएंगे तब इसका अपडेट करेंगे। तो यहाँ पे entry बनेगी और ये सारा पैसा आपके पास होगा। तो सिंपल चीज़ें हैं, काम करेगी मार्केट में, चिंता करने वाली बात है नहीं। किसी को पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। पैसा दीजिए तो जो आपको जो समय का पैसा ले रहा है उस पर दीजिए, जो आपको स्ट्रेटजी या कोई सिस्टम का पैसा ले रहा है उस पर पैसा लगाना मेरे अकॉर्डिंग अच्छा नहीं है, बाकी आपकी मर्जी है, लगाइए, लगाना है तो आपको, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं लेने वाला हूँ नहीं, मैं ना ही आपकी पेड क्लास लेने वाला हूँ कभी। तो देखिए यहाँ पे आपको entry मिली, अच्छा प्रॉफिट बना। तो आपको क्या करना है, कल कल नहीं आपको आज ही अवेलेबल हो जाएगा ये वीडियो। तो उसमें क्या करना है, आप, आप इसको वीडियो देखने के बाद बैक टेस्ट करोगे, फिर मुझे फीडबैक दोगे कि कैसा लगा, और उसके बाद फाइनल अगर आपको कुछ प्रॉब्लम नज़र आती है सिस्टम में तो मुझे बताना होगा, उसके अकॉर्डिंग हम नेक्स्ट कुछ दिनों में इसको अपडेट कर देंगे, नेक्स्ट सैटरडे कर सकते हैं या कुछ आने वाले दिनों में। तो आपको ये काम करना होगा, काम करोगे तभी आपको पैसा बनेगा। मार्केट कोई वो नहीं है कि आप आओगे किसी से कुछ सीखोगे तो आपको दूसरे दिन पैसे बनने लग जाए। काम करना होगा, धीरे धीरे सीखना होगा, सभी लर्निंग होती है और लर्निंग में टाइम लगता है। जैसे आप कॉलेज में जैसे चार साल लगाते हैं किसी काम के लिए, किसी कोर्स के लिए, वैसा ये भी लर्निंग है। यहाँ पे चार साल नहीं लगने वाला आपको। आप क्या पता छः महीने में सीख जाओ, आप क्या पता एक साल में सीख जाओ, क्या पता आपको छः साल लग जाए, वो आप पे डिपेंड रहेगा कब आपको पता चलेगा। देखिए हम कॉलेज में पढ़ने जाते थे तब हमें टीचर कहते थे अब पढ़ लो बाद में काम आएगा, उस समय हम नहीं सुनते थे। अभी हमें पता चला कि बहुत अच्छा कह रहे थे, लेकिन उस समय नहीं पता था, हमें लगता था कि हमें तो कुछ और ही करना है। तो चलिए सभी का अपना अपना माइंडसेट होता है, आप सीखिए और करिए, और अच्छा लगे तो मुझे बताइए, कुछ कमी लगती है वो भी बताइए।
तो आपको क्या करना है, बैक टेस्ट करना है अच्छे से, कुछ भी कमी नजर आए बताना है। जब ट्रेंडिंग मार्केट होगा तो आपको अच्छा पैसा बनेगा, साइडवेज मार्केट में पैसा नहीं बनेगा। साइडवेज मार्केट के लिए आपको मैंने क्या बता दिया बताया है यहाँ पे, जब ये इसके बीच में ट्रेड कर रहा हो तब आपको ट्रेड नहीं करनी है, तो इससे आपको काफ़ी हेल्प होगी और आ-, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा इस चीज़ से, और आपको ये भी पता चलेगा एक्चुअल में सिस्टम काम कैसे करता है। तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखिए। तो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।